दोस्तो नमुश्कार एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल या प्रीद डेफलर पर और मैं हूँ आपका अपना अविनाज़्तर पाथी दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं में हूं हैद्राबाद में और घ्टरबाद में आज हम हैद्राबाद के एक और जो है फेमस टूरीज चेस्टिनेशन है गोल कुण्डा फोर्ट वहं पर आया हुआ हुँ तो गोल कुंदा फोर्ट की सहर करेंगे उसको एक्स्प्लोर करेंगे दोस्तों आप वीडियो में आखरी तक बने रही है एंजॉय कीजिए और एक रिक्वेस्टन से जिन्हों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सेनल को सब्सक्राइब कर लें शेयर करते रहें लाइक करते रहें और कमेंट्स करते रहें तो मिलते अंदर दोस्तों थैंक यूवरी माच एक मेजर टूरिस डेस्टिनेशन है है एदराबाद का तो आपको रश्टो हर जगे मिलेगा और यहां आने के लिए आप बस सर्विस जो लोकल बस सर्विस है उस पर बहुत ज़्यादा भरूसा नहीं कर सकते हैं तो बैटर्य यही है कि एक जगे है मेडी पटनम आप हैदराबाद में कहीं से भी मेडी पटनम पहुंची है अगर बस से आप सफर करना चाहते हैं वरना तो आटो, टेक्सी वगरा सारी चीज़ें अवेलिबल है अगर बस्ते आते हैं तो मैडी पटनम और वहाँ से शेयर ओटो मिल जाते हैं आपको 40 रुपए पर पैसेंजर लेते हैं मैडी पटनम से गोलकुंडा फोर्ड तक का तो यह टिकेट काउंटर है टिकेट काउंटर से टिकेट लेकर के और अब चलते हैं गोलकुंडा फोर्ड के अंदर प्रड वाज़ बाते हैं यह एंट्री पॉइंट है यह लोगे कितने बड़े बड़े हैं एंटी जोर आफित कहिए इंट के लगाल कने अंदरे और को यह लोकारिक। कि उस सामने गोल कुंड़ा फोर्ट जो मेन स्ट्रक्चर है वो आप देख सकते हैं ग्यार्वी सदी में बनवाया था काकतिया साशक ने काकतिया साशकों के बाद कुतुब शाही वन्स का इस पर कबजा हुआ और उसके बाद 1687 में औरंग जेबन कबजा किया इस पर ये तीन मंजिला बिल्डिंग है और ये बंद है इसमें अभी जा नहीं सकते हैं लेकिन ये 16 सदी के second half में बनाई हुई बिल्डिंग है और most probably ये weapons के लिए store करने के लिए इसको यूज किया जाता होगा कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की टेंटिटिव लिस्ट में है ये गोलकुंडा फोर्ट और चार मिनार भी अब तो रूइंस में है खंधरों में है काफी जगे से टूटा फूटा है खंधर हैं यह आप देख सकते हैं देखिए यह एक जगे मैं अंदर चला गया हूँ अंदर का structure ऐसा है खंडर है लेकिन साफ सुत्रा है जिसे कई किलों में देखा कि उस तरह का भी साफ सुत्रा है और यहां बहुत टूरिस्ट लोग आते हैं घूमने के लिए एक मेजर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है हधराबाद का अब यह क्या structure है किसलिए बना हुआ है क्या यूज होता था इसका कोई आइडिया नहीं आपको उधर से जाने की जुरूत नहीं और भी रास्ते हैं वहां जाने के यह देखें लूज है यहां जाज करता थास्ते हैं अब और बिस्ट है Creator से सकते ही कीào खाल, खाल, खाल खाल बइमा कर दो कि फिल्मों की शूटिंग के लिए अच्छी जगह है और वो तीन मंजिला बिल्डिंग है एक बार फिर से जो मैं बता रहा था आपको 16 सेंचुरी के हाफ में बनी थी सेंच और वेपनरी स्टोर करने के लिए उसकिया जाता था बिल्डिंग को बंद है तीन मंजिला बिल्डिंग है करें अब करें अब कर दो कर दो अब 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 यह दोनों तरफ दिवारें हैं और दिवारों में यह जरोखे से बने हुए हैं दोनों ही तरफ और यह बीच में एक सड़क है गलियारा है जो भी है उदर पार्क बगरा बना हुआ है यह देखिया है यह देखिये किस तरह से पत्थरों से बनाई हुई यह दिवारें हैं और कितने मजबूत बनते थे आप यह देखिये इस बिट्स देखिया हुआ यह जब आप किले में एंटर करते हैं तो राइट साइड में यह पार्क सा बना हुआ है और यह अभीका नहीं है यह पहले भी ऐसा ही होता था और यहां पर हाट बजार लगता था या शौपिंग के लिए लगता था जिसमें यह फोर्ट में रहने वाले महलों में रहने वाले जो रोयल लोग होते थे और जो भी स्टाफ अगरा होता था तो उनकी शॉपिंग के लिए यहां छोटा मोटा मार्केट लगा करता था और गोल कुंडा को हीरे के व्यपार के लिए भी जाना जाता है पुराने टाइम में गोल कुंडा फोर्ट के अंदर ही एक मेजर ट्रेड सेंटर था यह हीरों के लिए डाइमंड्स के लिए पूरी दुनिया में मशूर थे यहां पे नस्दीक ही जो डाइमंड माइंस हैं उनके बहुत फेमस जो हीरे हैं वो यहां से निकले हुए हैं कोही नूर हीरा भी उनी में से एक है हमाते हैं एक है लिए टल्ट है क्यों करे लिए दूस्ट अवड़िक है मैं इधर में आया हुआ हूँ तो मौसम भी अच्छा है कल भी थोड़ी बहुत बारिश हुई थी मौसम बहुत अच्छा था और आज भी तेज धूब भी है लेकिन अब देखिए धूब चली गई है मौसम हो गया है और शायद आज की तारिक में प्रेडिक्शन है भी बारिश का यहां से उपर मंदिर बता रहे हैं तो पूजा करते हैं देखिए यहां से पूजा करते हुए जा रहे हैं लोग माता का मंदिर बता रहे हैं माता का मंदिर है यह देखिए जो हर स्टेर केस है हर सीड़ी है वहां तिलक लगा करके यह देखिए आपको नज़र आएगा एक बार यहां से देखिए हैदराबाद शहर का शांदार नजारा बहुत ही सुन्दर व्यू है देखिए वाव अभी और उपर चल रहे हैं शायद वहां से भी कुछ नजारा आए यहां से मुझे देखकर के अच्छा लगा मैंने कैप्चर किया इस साइड में भी कोई स्टक्चर बना हुआ है देख रहे हैं क्या है अब शायद इसका कोई यूज नहीं है इधर भी कुछ है पहले इधर देखते हैं क्या है ये भी हौध सा ही लग रहा है ये देखिए हौध ही है ये जगे जगे हौध बने हुए हैं तो पहले पानी स्टोर करने के लिए ये सब रहे होंगे पर शायद मंदिर है चलते हैं वहां लेकिन उससे पहले रास्ते में जो है वो देखते हैं ये मैं जगे जगे से आपको जहां भी उपर चड़ता जा रहा हूँ और शहर नजर आता जा रहा है तो वहां से मैं उसको कैप्चर करता जा रहा हूँ तो आप भी देखते रहिए और थोड़ा थोड़ा दायरा उसका बढ़ता जा रहा है यह देखिए यह एक बहुत बड़ा हॉल सा है रेक्टेंगुलर शेप में है रेक्टेंगुलर शेप में है और इसको बनवाया गया था बाद में है अभी यहां मंदिर है बाद में इसको एक जेल के रूप में यूज किया जाने लगा था पहले साथ सामान वगरा रखने के लिए बनवाया गया था अब यह मंदिर है यहां एक यह देखिए में बहुत शी मंदिर में बहुत शी में देवी देवताओं की कोई गनेज जी की है कोई हमान जी की है और यहां मंदिर से देखिए उपर से यह बहुत बड़ा एक पॉल्सा बनाया हुआ है और रामदास जेल खाना के नाम से जाना जाता है तो हो सकता कोई भक्त रामदास हों उनको जेल में रखा होगा अब उलहसन कुटब शाहन है और आज यह उपर मंदिर भी बना हुआ है जो आपने देखा अबुल हसन कुटब शाह नाम है जिन्होंने इसको जेल बना दिया था उपर चलते हैं यह जो स्ट्रक्चर है आपको नीचे से भी नजर आया था और उपर आगया हूं और यहां से देखिए एक शहर का नजारा और बड़ा और विस्तरत और फैला हुआ यह फोर्ट जो है वो हैदराबाद सिटी के वेस्टन आउट्सकर्ट्स पे है है हैदराबाद के पस्चिम की दरफ चलते हैं उपर और मंदिर है और बाकी तो सभी आप देख रहे हैं सब खंडर हो गया है सब खंडर पड़ा है उपर चलते हैं मंदिर और उपर है यह एक स्ट्रक्चर है अंदर जाने का रास्ता बंद किया हुआ है और यह क्या है कह नहीं सकते और एक आइसोलेटिट सा स्ट्रक्चर लग रहा है यह यह भी एक स्ट्रक्चर है सब यह भी खंडर है देखिए बहुत उपर चड़कर के यह सब रहने के होंगे चाहे वो रानियों के रहने के हों चाहे स्टाफ के रहने के हों वैसे ही रहे होंगे लेकिन अब सब खंडर हो गए है ग्यारवी सदी का किला है लेक अफ मेंटेनेंस की वज़े से या जो भी समझो आप काफी कुछ खंडर हो गया है और काफी कुछ बचा हुआ भी है यह मंदिर है माता का मंदिर है चलते हैं माता के मंदिर में जगदंबा माता का मंदिर है जगदंबा माता का मंदिर है यह देखिया साहब किया स्टिक्चर है कितने बड़े-बड़े स्टोंस हैं और यह पुराने टाइम की एक तोप पड़ी हुई है रखी नहीं हुई है पड़ी हुई है और टॉप पे आने के बाद एक बार और शेहर का नजारा मंदिर जो है यह किले से भी पहले का मंदिर है पुराना मंदिर है यहां जो बैठे थे उन्होंने बताए पंड़जी नहीं है कि इसे तो आल यहां कि अश्टन गर्श्टन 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 गफा जैसे बनी हुई है तो गफा के अंदर है माता का मंदिर और जैसा की होता है उपर चड़ाई पर ही है माता जी देखे यह भी कोई स्ट्रक्चर है उपर और यह भी खंडर हो गया है वो सामने केंटीन है खाने पीने का सामाल है लोग उपर तक चड़ करके आते हैं ठक जाते हैं उन्हें खाने को भी चाहिए पीने को भी चाहिए हम भी देख लेते हैं फिर यह स्ट्रक्चर है कुछ यहां भी उपर जा रहा है लोग चल के देखते हैं गुहावा जूस हो गया दोस्तों उसके बाद अब चलते हैं स्ट्रक्चर को देखने के लिए कर दोस्तों पारब जोस्तों प्रच्चर को अबर रहा हैं यह जोस्तों प्रच्चर के बाद बाद जाब भी जगए तर्षार देज अपर दोले खुले राँ प्रॉप पार जोलोग्राइट के ओंग ठाव में भार हूं को और भी अबिल दीजोंता है का रिदाना मृष्यारा नगी सावड़ा सिर्फ भाल में और यह राई जाएा नकी मॉम्सरी भाल ना उना सिक्तिक्षर बना हुआ है पुरहाना और उपर चड़के देखते हैं सो रिच्ट अन दे टॉप और यू कन सी दिस स्ट्रक्चर अन दे टॉप एक दम टॉप पे बना हुआ यह स्ट्रक्चर है और एक बार यहां से भी हैदराबाद सिटी का व्यू लेंगे चारों तरफ का और यह देखिए फोर्ट हम लोग कितनी उचाई पे आ गए हैं अगर आप वो नीचे देख सकते हैं लोगों को बहुत चोटे चोटे नजर आ रहे हैं एक चुरी हम लोग बहुत उचाई पे आ गए हैं और यह दिखाई दे रहा होगा पूरा खंधर हुआ है यह फोर्ट आपको नजर आ रहा होगा all is now in rioon अग्यों यह उपर स्ट्रुक्चर मना हुआ है और यह बड़ा हौल सा बना हुआ है यह भी बाहते हैं यह जो अभी हमने देखा एक्चुली यह बारा दरी है दर्बार हॉल तो यह है बारा दरी या दिवाने खास और इसके अंदर जो बड़ा सा हॉल देखा था वो है दिवाने आम आम पप्लिक के लिए यहां कुछ तो लगी हुई है और यह जो जगे जगे आप लाइट्स देख रहे हैं एक्चुली शाम को लाइट और साउंड प्रोग्राम होता है यह भी देखिए सारा खंडर हुआ पड़ा है एक बर यहां से उपर का व्यूव जहां से हम होके आये हैं यह देखिए यह भी पानी का कुछ है अब यह कुवा है हौध है कुछ नहीं पता कुवा तो क्या होगा लेकिन अब इसमें देखिए सकते हैं आप यह देखिए यहां लग रही है कुछ स्मेल सी अस्टबल टाइब सा होगा कुछ चलिए उपर चड़के देखते हैं कुछ सब खंडर है यह देखिए सब टूटा फूटा पड़ा है यह देखिए दोस्तो सब खंडर हुआ पड़ा है मेरी तो पूरी कोशिस है मैं चप्पा चप्पा चान मारूं किले का अकर रहा हूँ वही यह देखिए आपका को दो खंडरा है को दो यह देखिया, यह पुरान है किले, महल, यह महराब बने हुए जगे जगे, लेकिन सब तूटा-फूटा है, यह सब नीचे तो हम पहले देखी चुके हैं, यह बेरिकेट्स रखे हुए हैं, और यहां आ रही है स्नेल, और आवाज भी आ रही है, और दिखाई भी दे रही हैं, बैट्स, यहां बहुत हैं, और खत्रे से खाली नहीं है, मैं जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा यहां पर है, बहुत आवाजें आ रही हैं, चिपकी पड़ी, यह आप भी सुन सकते हैं, तो सुनिए चमगादून की आवाज, अंधेरा है बिल्कुल, नजर भी आ रही होंगी आपको उड़ते हुए, वो देखिए, बहुत चमगादर हैं, बहुत देखिए कितनी उड़ रही हैं, अंधेरा हैं, बहुत ऑगादून की आपको यदी आपको की इस सुनि यदादा हो, मिर सुनि आपको करिकी आपको काया रही हो, भी सकता हो, जरिखना हुई हैं, पयूसियोन इन अपको घत blended juste आपके अावाई, अपके हो आपको, यह एक्चुली में शाही महल कभी था जहां पर अभी हमने चमगाद़ने देखी तो कभी शाही महल का हिस्सा है यह शाही महल हुआ करता था यह झा करता देखी processmaster करता देखी करता देखी यह जरूर वाश्रूम होगा टौलेट लेटें यह लेटें पुटेशके लिघ। इसा लेटेशके लेकर टुटेशके लेटेंगे कोईट काल इस तो उरंद है इस पयाओ जर्ट मुट रखना इस तो आटी है इस तो आटी है इस हता कि एक बालगी इस तो आटी है आप चमगादरों का साशन है यह सेंटर में फाउंटेन है यह वेखिए पूरा खंडर हुआ पड़ा है अब यह जो भी रहा हो महल का ही हिस्सा हुआ है हुआ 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 है कि तरफ हुआ देखिए बहुत रश है बहुत लोग आ रहा है धुमने के लिए बहुत टूरस्ट तूरिस्ट आटेंस के लिए हैंडराबाद का मेजर टूरिस्ट अट्रक्शन है है तो दोस्तो यह था गोलकॉंड़ फोर्ट 291 डेस्टिनेशन तो आज की वीडियो में इतना ही बेखिए और हैवराबाद के बाद अब जोंब अपना नेक्स्ट डेस्टिनेशन है वह हैचे नहीं तो दोस्तों मिलेंगे अगले विलोग में तब तक के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद और प्रभु आशिरवाद